और पुतिन के खिलाफ अमेरिकी राष्ट्रपति की तल्ख टिप्पणी भी सामने आ चुकी है, जहां एटमी हथियार को लेकर पुतिन के इरादे पर शक जताया गया। कहा, तो फिर बार बार एटमी धमकी क्यों देते हैं पुतिन? पुतिन ने एटमी हथियार का इस्तेमाल ना करने की बात कही है।
जब से रूस और यूक्रेन के बीच युद्ध शुरू हुआ है, सुपर पावर America भी पावर गेम में अहम रोल अदा करता रहा है। Biden खुलकर यूक्रेन के साथ खड़े दिखाई दिए, लेकिन उनकी ओर से दी गई हर चेतावनी को नजरअंदाज कर पुतिन ने हमले जारी रखे। अब रूसी राष्ट्रपति के खिलाफ अमेरिकी प्रेसिडेंट ने तलख बयान जारी किया है। दरअसल पुतिन ने दावा किया है कि यूक्रेन पर परमाणु हमला करने की आशंका महज पश्चिमी ब्लैकमेलिंग है। अब Biden ने इस दावे पर शक जताते हुए कहा है कि अगर वाकई उनकी बात में दम है तो फिर बार बार एटमी धमकियां क्यों देते हैं पुतिन। चलिए अब आपको दिखाते हैं कि पुतिन और Biden के बीच एटमी हथियारों पर कैसे जुबानी जंग चल रही है। पुतिन ने पहले कहा कि न्यूक्लियर हथियारों के इस्तेमाल का कोई इरादा नहीं है, सिर्फ न्यूक्लियर ब्लैकमेल से बचने के लिए एटमी विकल्प, अपनी रक्षा के लिए ही एटमी हथियारों का इस्तेमाल। अमेरिकी इशारे पर डर्टी बम की साजिश रच रहा है यूक्रेन। Biden ने फिर कहा कि अगर ऐसा इरादा नहीं है तो बार बार एटमी धमकी क्यों, अपनी एटमी ताकत की चर्चा क्यों करते हैं पुतिन। पुतिन बहुत खतरनाक दिशा में बढ़ रहे हैं। पुतिन डर्टी बम की आड़ में एटमी हमले का बहाना ढूंढ रहे हैं।